नमस्कार पाकिस्तान ने एक बड़ा कारणामा कर दिखाया है जो भारत ने एर स्ट्राइक की थी बाला कोड़ पे अब उम्मीद नहीं है कि भारत उसे दोहरा पाए और वजे क्या है वजे हम आपको बताते हैं और ये वजे का खुलासा किया है सेडो ब्रेक ये कंपनी इंट पर नजर रखती है तमाम जगे हत्यारों की तैनाती उन सब पर नजर रखती है इस कंपनी के एक रिसर्चर है डी एटेस इन्हों ने अपने टुटर एकाउंट पर एक बड़ा खुलासा किया है कि आई एचस मर्किट की रिसर्चर्चर्स ने एक जे वाई टुटी सेवने स को रडार यहां लगाया गया है पाकिस्तान इसका खुलासा नहीं किया है लेकिन तमाम दुनिया बर की सैटलाइट्स नजर रखती है इसी अरकतों पर ऐसी एक सैटलाइट ने इसको पकड़ा है और यह बता रहें कि दा चाइना मेड यह चाइना का बना हुआ है ठ्री डी लॉंग रेंज एयर सर्वलैंस गाइडेंस रडार है जो हाइली रिस्टेंट टू जैमिंग और एबिल टू डिटेक्ट इसको आप जाम नहीं कर सकते यह उनका दावा है और यह यह डिटेक्ट कर सकता है स्टील तेयरक्राफ्ट को और वह भी 500 किलोमीटर की डिस्टेंस से यानि यह बड़ी बात है मैं आपको यह थोड़ा सा मैप मैं आपको समझना पड़ेगा कि यहां पर है मिया वली एर बेस और यह जो उन्होंने गोल गेरा दिखाया है यह 500 किलोमीटर यानि इधर उदर चारों तरफ 500 किलोमीटर से कोई भी कोई भी ऐसा कोई प्लेन आता है तो यह उसको रडार पेच और जाम नहीं कर सकते बड़ा आसान नहीं है पिछली बार जैमर लगाए थे तो यह 3D इमेज वाला यह नोंने वो पकड़ा है और ऐसे मैं अब आपको मैं यह बताता हूं कि कैसे मैप में आप देखेंगे कि 500 किलोमीटर की रेंज में आता क्या क अगर इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर पे जाएं तो अमरत सर है यह भी 329 किलोमीटर है और लुदियाना है 447 किलोमीटर यह तीन शहर अगर गुलमर देखें तो लगबग यह भी 309 किलोमीटर के आसपास बैटता है तो अगर भारत यहां से कहीं से आसपास से 500 किलोम कंसल्टेंसी कंपनी का दावा है कि अब आसान नहीं होगा पाकिस्तान पर एयर स्ट्राइक करना 500 किलोमीटर दूर से वो पता लगा लेगा और वो भी उसको जाम नहीं किया सकता तमाम सारे जैमर यूज करते हैं ताकि रडार हमें पकड़ना पाएं लेकिन उनका दावा है कि अब ऐसा करना इंडिया के लिए मुम्किन नहीं होगा और इसके लिए चीन ने पाकिस्तान की मदद की है बागी बड़ी खबरों के लिए देखते हैं इंडिया न्यूज सब्सक्राइब करें इन खबर थाइंक्यों नासकार